पानी की मनमानी से तूर्की और इंडिनीशिया ही परशान नहीं है बलकि जल का जलजला तो उत्तरी इंग्लिंड पर भी बरस रहा है तूफान बारिश और बार ने इंग्लिंड के खूबसूरत जिले कैमरिया में ऐसी तबाही मचाई जो वहाँ पहले कभी नहीं देखी गई कुद्रत गुस्से में है इस गुस्से से बचना मुश्किल है जिसने लड़ने की कोशिश की वो मिट्टी में मिल गया ये पानी का प्रलै है जी हाँ पानी फिर प्रलै मचा रहा है पानी का ये तांडाव मच रहा है बिटिन के खूपसूरत कम्रिया जिले में अधिकारियों के मताबिक उत्तरी एंग्लेंड में कुद्रत का ऐसा कहर पहले नहीं बर साथा तूफान के बाद पारिश और फिर बाढ़ ने यहां ऐसे हालात पैदा कर दिये हैं कि जन जीवन बुरी तरह अस्त व्यस्त खूँ गया है कम्रिया जिले के हसार से भी स्यादा घरों में पानी खुश आया है सडके धुस्त हो चुकी है, सैक्रो बुल खत्रे में है बाद में फसे लोगों को सेना के हलिकॉप्टर से निकाला जा रहा है कम्रिया जिले के लोगों से कहा जया है कि वो फिलहाल अपने घरों में ना लटें क्योंकि इस से उनकी जान को खत्रा हो सकता है ब्रिटन के मौसम बिभाग ने सिर्फ वोकेर मौस इलाके में 24 खंटों में 314.4 मिलिमीटर बारिश दर्च की है बार ने यहां ऐसी तबाही मचाई के 1840 में बना कालबा प्रिज देखते ही देखते जमीन परागिरा इस पुल के गरने से उत्तरी इंग्लेंड का तठी ये शहर वार्किंग्टन दो हिस्सों में बढ़ गया है बारिश और पार ने उत्तरी इंग्लेंड में ऐसा खौफ पैदा किया है कि 25 सेला के अधिकारी इलाके के 1800 पुलों की सुरक्षा कुले कर चिंतित हो उठे हैं उन्हें डर है कि कहीं इलाके के बाकी पुलों का भी वही हाल नहों जो इस प्रिच का हुए कुछ कुलों को जहां आवाजाही के लिए बंद कर दिया गया है वहीं कुछ के गिरने का इंतसार किया जा रहा है उत्तरी इंग्लेंड में दो साल पहले भी बार्ण ने तबाही मचाई थी लेकिन तब तबाही इतनी बड़ी नहीं थी ये पहला मौका है जब पानी का प्रले ब्रिटेन को डरा रहा है आज तक वियरो